हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद Qaiser और आप देख रहे हैं Study Channel. बात करेंगे दोस्तों इस वीडियो में हम लोग CTET 2022 के Notification के बारे में।
वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक और ज़रूरी सूचना, समय आ गया है दोस्तों TGT PGT की बेहतरीन तैयारी करने के लिए और EXAMpuR लेकर आ गया है TGT PGT के लिए एक बहुत ही बेहतरीन कोर्स। यहाँ पर SST, political science, math, commerce, Sanskrit, Hindi, English, sociology और साइंस जैसे सब्जेक्ट शामिल हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है EXAMpuR ऐप का, क्लिक करिए, ऐप को इंस्टॉल करिए और टीचिंग वाले सेक्शन में आपको TGT PGT के कोर्स देखने को मिल जाएंगे। अभी दोस्तों एक बड़ा डिस्काउंट चल रहा है, यदि आप कूपन कोड हमारा यूज करते हैं स्टडी फाइव जीरो यानी स्टडी फिफ्टी, तो आपको पचास परसेंट का छूट मिलेगा। चार हज़ार का कोर्स आपको दो हज़ार रुपये में ही मिल जाएगा। एक बार चेकआउट करिए, बहुत सारे फ्री कोर्सेज भी वहाँ पर अवेलेबल हैं।
बहुत सारे छात्र ये पूछ रहे हैं कि इसका विज्ञापन कब आएगा, तो जानकारी निकल कर आ गई है दोस्तों कि इसी महीने के लास्ट वीक में विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा, तो इसको लेकर आप परेशान ना हो। 25 अगस्त के आसपास विज्ञापन आपके देखने को मिलेंगे और इस बार का भी एग्ज़ाम ऑनलाइन ही हो रहा है, ये आपको पता ही होगा। इस बार जो आवेदन होंगे वो रिकॉर्ड आवेदन होंगे। सीटेट के सभी रिकॉर्ड इस बार टूटने वाले हैं, क्योंकि इस बार फर्स्ट सेमेस्टर या फर्स्ट ईयर अपीयरिंग वाले छात्र भी एलिजिबल हो चुके हैं। कुछ दिन पहले मैंने वीडियो बनाकर आपको जानकारी दी थी, एनसीटीई ने प्रॉपर नोटिस जारी कर दिया है। यदि आपने डीएलएड या बीएड में सिर्फ एडमिशन भी ले लिया है तो भी आप सीटेट के लिए एलिजिबल रहेंगे। और यही कुछ कारण है जिसकी वजह से Notification में भी डिले हुआ। पिछली बार एग्ज़ाम ऑनलाइन हुआ था, कुछ समस्याएं देखने को मिली थी, पहले दिन का एग्ज़ाम हो ही नहीं पाया था, तो उन सब टेक्निकल इश्यूज़ को भी सॉल्व किया गया है, जिसकी वजह से थोड़ा सा डिले हो रहा है। लेकिन आपका एग्ज़ाम दिसंबर में होगा ये तय है और आवेदन इसी माह के लास्ट तक शुरू हो जाएंगे। जिस तरह से इस बार पेट 2022 में सैंतीस लाख आवेदन आए हैं, ऐसा ही कुछ इस बार सीटेट में भी हो सकता है, क्योंकि डीएलएड के फर्स्ट सेमेस्टर वाले, सेकेंड सेमेस्टर वाले भी छात्र आवेदन कर सकते हैं, किसी भी स्टेट के हों। सीटेट में तो वैसे भी हर राज्य के अभ्यर्थी फॉर्म भरते हैं। बीएड में यदि आपने फर्स्ट ईयर में एडमिशन ले लिया है या फिर बीएलएड जो चार साल का कोर्स होता था उसमें सिर्फ जो चौथे साल के छात्र होते थे फाइनल ईयर अपीयरिंग, पहले सिर्फ वही फॉर्म भरते थे, और फर्स्ट ईयर वाले, सेकेंड ईयर वाले, थर्ड ईयर वाले सब छात्र फॉर्म भरेंगे। तो एक बहुत बड़ी संख्या इस बार होगी सीटेट में। साथ ही साथ जो छात्र पहले से एग्ज़ाम पास हैं वो भी फॉर्म भरेंगे, क्योंकि नई शिक्षा नीति में टेट के नंबर जोड़ने का प्रावधान है। बिहार में शिक्षक भर्ती की चर्चाएं हैं और वहां पर टेट के नंबर जोड़े जाते हैं, तो ये कुछ कारण है जिसकी वजह से रिकॉर्ड आवेदन होंगे। लेकिन दोस्तों एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि सीटेट में पासिंग नंबर पहले से फिक्स होता है।
नब्बे नंबर सामान्य वर्ग के लिए, बयासी नंबर रिजर्व कैंडिडेट के लिए। तो छात्र दस लाख हो, बीस लाख हो या पचास लाख हो, आपको कोई कोई यहाँ पर कंपटीशन नहीं करना है। यदि आप नब्बे लाते हैं तो आप पास हो जाएंगे, चाहे जितने छात्रों ने फॉर्म भरा हो, लेकिन आप मैक्सिमम लाने की कोशिश करिएगा क्योंकि आगे कंपटीशन तगड़ा है और आने वाले समय में टेट के नंबर को भी वरीयता मिल सकता है। तो जिनका नंबर बेहतर होगा वो अच्छा कर पाएंगे। हालांकि नॉर्मली सिर्फ सीटेट पास मांगा जाता है शिक्षक भर्तियों में। और पिछली बार एग्ज़ाम ऑनलाइन था, बहुत सारे छात्र एग्ज़ाम सही से नहीं दे पाए, सेंटर काफ़ी दूर चले गए थे। पहली बार एग्ज़ाम ऑनलाइन था तो छात्र फैमिलियर भी नहीं हो पाए थे कंप्यूटर से, जिसकी वजह से उनका भी पेपर ख़राब हो गया। तो ऐसे सभी छात्र भी इस बार एग्ज़ाम देंगे। तो यही कुछ जानकारी आप लोगों को देनी थी। आप प्रैक्टिस ज़रूर करें ऑनलाइन एग्ज़ाम देने का। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक है, मैंने पूरा एक डिटेल में वीडियो इसके बारे में बनाया है। तो ये रही आज की वीडियो में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।